नमस्कार, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए lahsun patte ke parathe की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो इसके लिए लिए हैं ये लहसुन के पत्ते। इसे धो लिया है पहले, फिर इस तरह से इसे काट लेंगे और फिर इसे मिक्सर जार में डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। तो इस तरह से इसे मिक्सर जार में डाल दें और साथ में इसमें हरी मिर्च और मटर के दाने भी डाल देंगे। तो यहाँ पर चार हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं इसमें तीखेपन के लिए। अगर आप हरी मिर्च नहीं डालेंगे तो आप इसकी जगह पर लाल मिर्च पाउडर जब आटा लगाएँगे तब उस समय डाल सकते हैं। और थोड़ी सी हरी मटर डाल रही हूँ मैं। और इन सभी चीज़ों को मिक्सर जार में डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे और आधा कप पानी डाल दें इसमें और इस तरह से इसका पेस्ट तैयार कर लें। अब लेना है आटा, तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी गेहूँ का आटा लिया है और एक कटोरी मैदा लिया है। अब इसमें डालना है थोड़े से मसाले, तो नमक स्वाद के अनुसार डाल दें, आधा चम्मच भुने जीरे का पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच अजवाइन। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है पहले। तो इस तरह से पहले इन सभी चीज़ों को मिला ले, फिर इसमें डाल देना है लहसुन के पत्ते का जो पेस्ट बनाया था इसमें डाल देना है और डालना है इसमें तीन चम्मच तेल। और फिर इसका आटा लगा लेंगे। जिस तरह रोटी के लिए आटा लगाते हैं वैसे ही इसका आटा तैयार कर लेना है। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूंद ले। तो अभी आटा गूंद लिया है, इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही रख देना है ढककर। 10 मिनट के बाद इसे हल्के हाथों से और मसल लें। फिर इस तरह से पराठे के लिए लोई लेना है और इस तरह से गोल कर लेना है। तो इस तरह से सभी लोइयाँ बना ली है मैंने। और फिर लेना है थोड़ा सा आटा बेलने के लिए और लोइयाँ बना के आप उसे ढक कर रखें, नहीं तो ऊपर से वो ड्राई हो जाएँगे। तो इस तरह से फिर पराठा बेलेंगे। तो इस तरह से पहले गोल पराठा बेल लें, फिर इसके ऊपर इस तरह तेल लगाएँ और फिर इसे चाकू से इस तरह लंबे लंबे टुकड़ों में काट लें। और फिर इसे इस तरह से एक जगह पे इसे जमा कर लेंगे सभी टुकड़ों को। और फिर इस तरह से फिर से गोल लोई बना लेंगे और इसे फिर से बेल लेंगे। तो आप इस तरह से ये लहसुन के पत्ते का लच्छा पराठा बना सकते हैं। और आप चाहे तो इसे ट्रायंगल शेप का भी बेल कर ऐसे ही सादा पराठा भी बना सकते हैं। और कुछ पराठों में इस तरह से ऊपर से तिल लगाकर भी इसे बेल सकते हैं। तिल लगाने से पराठे का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। तो अभी ये चार पांच पराठे बेल लिए हैं मैंने। अब इसे सेक लेंगे तवे पर। तो इसे तवे पर सेकने के लिए डाल दें और इसे मीडियम फ्लेम पर सेकें और फिर दोनों तरफ से इस तरह से तेल लगा लें। आप तेल की जगह पर इस पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बटर भी लगाकर इसे सेक सकते हैं। तो इस तरह से दोनों साइड पे तेल लगाकर इसे अच्छे से सेक लेना है।
तो इस तरह से आप lahsun patte ka paratha बनाइए और एंजॉय कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो ये देखिए सभी पराठे कितने नरम बने हैं और सभी पराठों में लच्छे भी अच्छे से आए हैं। तो इस तरह से आप lahsun patte ka lachchha paratha बना सकते हैं। इस तरह की इजी और सिंपल रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.